नमस्कार, Haryana News देख रहे हैं आप। मैं हूँ नंदिनी किंड्रा आपके साथ। लोकसभा चुनाव 2019 की तैयारियों के बीच विधायक Kehar Singh Rawat और पैरालंपियन Deepa Malik ने BJP का दामन थाम लिया है। Haryana BJP प्रदेशाध्यक्ष सुभाष बराला की मौजूदगी में Deepa Malik और Kehar Singh Rawat ने BJP ज्वाइन की है।
उनका जो मौलिक मार्गदर्शन रहा प्रधानमंत्री जी का, वो इतना मुझे प्रभावित किया कि अब जब मैं अपने खेल के पड़ाव में सारे मेडल जीत चुकी हूँ, ऑलरेडी मैं नीतियाँ बनाने में अपना योगदान दे रही हूँ, मैं आज के युवाओं को प्रेरणास्पद मैं जा जाकर स्कूलों में, कॉलेजों में मोटिवेशनल करती हूँ, तो मुझे लगता है कि आज यहाँ जुड़कर और इसी को काम को आगे बढ़ाने में मुझे और सहायता मिलेगी।
आज देश कोई सशक्त नेतृत्व की जरूरत है, जो माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र भाई मोदी जी ने इस देश को दिया है। उसी प्रकार Haryana प्रदेश में यशस्वी मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर जी की सरकार ने जिस तरीके से Haryana प्रदेश का विकास किया, उनसे भी मैं प्रभावित होकर के इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी को छोड़ करके विधिवत रूप से आज भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करता हूँ।
एक तरफ झटका लगाए, वहीं पैरालंपियन Deepa Malik BJP में शामिल हो गई हैं और लगातार BJP की सदस्यता लेने के लिए तमाम नेता आगे आ रहे हैं। आपको बता दें, Haryana BJP को दो नए चेहरे मिले हैं। एक तरफ इनेलो से Kehar Singh Rawat शामिल हुए हैं और हमारे साथ इस पर जितेंद्र चौधरी जुड़ गए हैं, जो Haryana News के दिल्ली से ब्यूरो चीफ हैं। जितेंद्र, क्या माना जाए, BJP को लगातार फायदा हो रहा है, इनेलो को लगातार झटका मिल रहा है, किस तरीके का किस तरीके का रुख है ये?
देखिए, सीधे तौर पर Kehar Singh Rawat ने से भी जब Haryana News ने बातचीत की तो स्पष्ट तौर पर उनका कहना था, इंडियन नेशनल लोकदल के दो फाड़ होने के बाद उन्होंने इस प्रकार का फैसला लिया है, क्योंकि जनाधार लगातार घटता नजर आ रहा था और जिस प्रकार से पार्टी दो फाड़ हुई उससे कहीं ना कहीं ये तमाम जो गतिविधि करने को लेकर के Kehar Singh Rawat ने ये फैसला किया है और भारतीय जनता पार्टी का दामन आज विधिवत तौर पर भाजपा के केंद्रीय कार्यालय पर थाम लिया है।
जी बिल्कुल जितेंद्र, वहीं अगर BJP की बात की जाए तो पहले गौतम गंभीर BJP में शामिल हुए, अब पैरालंपियन Deepa Malik BJP में शामिल हुई। लगातार देश के लिए खेलने वाले लोग BJP में शामिल जब हो रहे हैं, ऐसे में क्या माना जाए, बड़ा फायदा मिलेगा पार्टी को?
बिल्कुल, Deepa Malik की तरफ से स्पष्ट तौर से ये कहा गया कि खिलाड़ियों को लेकर के जिस प्रकार से नीतियां बनाई गई और जिस प्रकार से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और कई ऐसी योजनाएं जो है सरकार की तरफ से चलाई गई जो खिलाड़ियों के को लेकर के या फिर किसी प्रकार से महिलाओं को, लड़कियों को लेकर के खासतौर से ऐसी योजनाएं थी जिनसे वो प्रभावित हैं और उनसे प्रभावित होने के बाद उन्होंने इस तरीके का फैसला किया और भारतीय जनता पार्टी का दामन आज थाम लिया है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया जितेंद्र आपका तमाम जानकारी के लिए। तो इनेलो को एक और झटका लगा है, BJP में शामिल हो गए हैं Kehar Singh Rawat, वहीं पैरालंपियन Deepa Malik भी शामिल हुई हैं और लगातार जिस तरीके से BJP का दामन थाम रहे हैं तमाम नेता, उससे जाहिर है आने वाले लोकसभा चुनाव में BJP को फायदा होगा। दिल्ली में गौतम गंभीर ने BJP की सदस्यता ली और अब Haryana में पैरालंपियन Deepa Malik ने BJP की सदस्यता ली है। तो कयास लगाए जा रहे हैं कि ये वो लोग हैं जिनको काफी लोकप्रियता आम लोगों में मिली है, क्योंकि खिलाड़ियों को काफी लोकप्रियता आमतौर पर मिलती है और ऐसे में अगर ये पार्टी में शामिल हुए हैं तो सीधे तौर पर इसका फायदा BJP को जरूर मिलेगा। Deepa Malik जो कि पैरालंपियन हैं, देश को कई सारे मेडल्स अब तक दिला चुकी हैं, उन्होंने अपने स्टेटमेंट में BJP की सदस्यता लेने के बाद ये साफ किया कि वो इससे पहले भी कई ऐसे काम कर चुकी हैं जो युवाओं के लिए हैं और अब वो मुख्य धारा से जुड़कर काम करना चाहती हैं और इसीलिए वो BJP में शामिल हुई हैं। वहीं दूसरी तरफ इनेलो से BJP में शामिल हुए Kehar Singh Rawat का साफ तौर पर कहना है कि वो मोदी जी की नीतियों से इतने ज्यादा प्रभावित हुए कि उन्होंने BJP का दामन थाम लिया है। वहीं लगातार इनेलो से ये दूसरे बड़ा चेहरा जो BJP में शामिल हुआ है और लगातार दूसरी पार्टियों से BJP में शामिल होने का जो सिलसिला है नेताओं का वो जारी है।